हे नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है हमारे एक और नय इंट्रेस्टिंग वीडियो पे बिसिकली यह वीडियो होने वाला टॉप 10 लुए पीसी गेम और वो ओपन वल्ल्स होने वाले के पीसी पे मिनिमम 40-15 जीवी के असपा स्पेस खाली होना चाहिए प्रसेसर की बात के हो तो इंटल को टुड्यू में अराम से चल जाएगा इंग में आप कहीं भी घूम सकते हो लुएंट पीसी में खेल सकते हैं बिल्कुल आप इसे लुएंट पीसी में खेल सकते हो अपर हम गौर करते हैं इसके सिस्टेम रिक्वार्मेंट की मिनिमम जूची भी होना चाहिए ग्राफिक काट की बात करते हो वीडियो और हम आपके पास 256 MB होना चाहिए जो कि आज की पर सभी कंप्यूटर में इससे जाधर रहते हैं बाइड डिफॉल्ट मैं बोल रहा हूं ठीक है और यहां पर आपके पास प्रोसेसर होना चाहिए को टुडियो जो कि बहुत ही पुराना है एंड स्पेस खाली मिनिमम यार 15 GB होना चाहिए तो आप अराम से इस गेम को आप पर खेल सकते हो डाउलोड करना है लिंक विल बी इन देस्क्रिप्शन आप सेम वेबसाइट पर डारेट लिंक जाके डाउलोड कर सकते है तो यार चलते हैं अपने अपने थर्ड गेम के ओपर जिसका नाम है जसकॉस्ट टू एंड यह गेम भी बहुत ही अमीजिंग दोस् तो वह आप रोक्स वह आपका 23rd March 2010 को है और यह वी ओपन वर्ल्ड गेम है यह आपका PC, PS3 and Xbox सबके लिए आता है बट अभी हम PC के लिए बात करने तो गाइस इस गेम का system requirement में थोड़ा बता देना चाहता हूं दूस्टो राम निमम आपके बास 2GB होना चाहिए ग्राफिक का अगर आपको इसे भी डाउनलोड करना है लिंक विल वी इन देस्क्रिप्शन है अभी तक मैंने जितने भी गेम बताएं वो सभी open world है आप अराम से इसे खेल सकते हो अपने फोर्थ गेम के ऊपर जिसका नाम है prototype and guys prototype एक बहुती अच्छा गेम है शर्वाइब करना पड़त है बट यह भी एक open world गेम जैसा ही यह भी आप low in PC पर खेल सकते हो तो guys इस गेम के बार में तो डिस्क्राइब कर देना चाहता हूं prototype एक action adventure इंड शूटी यह में इसे डेबलब किया गया रेडिकल इंटरप्राइज के थू and दूस्तों इस गेम को publish किया गया 9th June 2009 को and यह भी system requirement की तो यहां पर आपको स्राइम निवम वंजी भी होना चाहिए और ग्राफिक काट की बात को तो बने हम पांसो पाराएं भी नीड है एंद सो प्रोसेसर की बात को इंटल आर को मतलब यह बहुती पुराना प्रोसेसर है उसमें आपका गेम अराम से चल जाएगा बढ़त प्रोसेसर की बात को तो इंटल को टुडियो में अराम से चल जाएगा स्पेस की बात करते हैं मिनिमम आपकी PC या लापटब 12GB की आसपस पेस खाली होना चाहिए इस गेम का भी लिंक आपको मेरे डिस्क्रिप्शन मिल जाएका आप वहां सकते हमारे वेबसाइट से दाउलोड कर सकते हैं परते हैं हमारे फिफ्ट गेम के उपर गेम है वो है हमारा फार प्राइट 3 और इसे भी डबलब किया गया है Ubisoft के दोबार यहां इस गेम का क्या सिस्टेम रिकार्मिट है क्या हम इसे लुएंच पीसी में खेल सकते हैं जिहां दूसर फार क्राइट 3 कॉब लुएंट पीसी में खेल सकते हैं इसे भी डाउट करना तो लिंक विल बींदर डिस्क्रिप्शन आप जाके डाउलोड कर सकते हमारे वेब सकते हैं इसे डवलक किया ग launched platform के लिए video pア부 बात करें मुझें रिक्वार्मेंट की ब्याद करें मतलब जैसे मैं सीरिषी जलते आ रहा है bastant फइस hasn't done आपके पास खाली होना चाहिए इसमें आपको action adventure shooting पूरा मिलता है यह भी open world game है अगर आपको डाउलोड करना है तो link will be in the description अप अराम से जाकर इसे डाउलोड कर सकते हो हमारे 7th game के उपर Sand Road 3rd यह तो सबसे action adventure shooting game है यह भी आपको open world game है इसे develop किया गया evaluation and publish किया है THQK through and its date 15 November 2011 and इस game के बारे मैं थोड़ा दिस्क्राइब करते ना चाहता हूं दूस्तों एक मतलब बोला जाए तो amazing game है इसमें आपको missions मिलते है plus आप इसमें थोड़े funny movement भी कर सकते है 3rd इसमें का graphics बहुत ही अच्छ है दोस्तों इसका एक remastered version है बट उसका system requirement थोड़ा हाई है मतलब 4G RAM में चलता है बट यूँ यह sand through 3rd है यह दोस्तों आपको 2G RAM यहां पर हमें system requirement की बात कर लेता हूं यहां पर 2G RAM होना चाहिए ग्राफिक कार्ट की बात को इन सभी का link आपको मेरे website पर मिल जाएगा और सभी direct link है आप अराम से जाके upload कर सकते हो तो दुस्तों हमारे 8th game के उपर है LNR8 तो guys इस game को इस game का क्या कहना तो guys यह game आप बोल सकते हो कि यह GTA 4 & Mafia 2 का remix है आप यह बोल सकते हो इसमें भी action adventure in shooting game है इसमें भी आप घूम फिर सकते हो मतलब city में इधर उधर घूम सकते हो mission complete करने के अलावा और इसे डवलब किया है Rockstar ने और यह game पब्लिश हो है 17 May 2011 को इसका भी system requirement बहुत ही लो है आप आराम से अपने low in PC में खेल सकते हो यहां पर हम बता दे सिस्टम requirement कि यहां पर राम आपके बास राम तूच भी होना चाहिए ग्राफिक काट की बात कर तो मिरें पांसों बैर होना चाहिए आपके पास 16 जीपिया सबस्पेस खाली होना चाहिए और मैं एक बात पता देना चाहता हूं इस गेम को स्टॉल करने से पहले यह पूड़ा अपना ड्राइवर्स को अपने ड्राइवर्स कॉपड़ेट का ले ना क्योंके यह यह ड्राइवर्स में थोड़ा लोचा खरता ह और इसका अगर आपको डावलोड लिंक चाहिए तो विल भी इन माई डिस्क्रिप्शन और आपको मेरे वेबसाइट पर आप जाके सर्च कर सकते हो गेम का नाम डाल देना और सब डारेट लिंगे तो आप अराम से जाके डावलोड कर सकते हो बढ़ते हमारे 9th नंबर वाल आपका 19 November 2009 के 9 को यह भी आपका पूरा GTA 4 जैसा गेम है इसमें भी आप ओपन वर्ल जैसा गेम है इसमें भी आप घूम फिर सकते हो मिशन कंप्लीट कर सकते हो और वेल गैस इस गेम का मेरे को सबसे अचा बात यह लगता है कि इसका जो सिस्टम रिक्वार्मेंट है वो आफिक कर्स की बात करो यार तुमिनीमम पांसो बाना भी नीड है और दुस्तो प्रोसेसर की बात करते हैं डूल कोर में अराम से चल जाएगा और स्पीस आपकी पास दूस्तो अप्रोक्स वही 6GB के आसपा स्पास पेस खाली होना चाहिए और इसको भी लिंक आपको मेरे व बुली SE, यह गेम भी आपका action adventure shooting game है और इसमें भी आपको missions मिलते हैं और दोस्तों अपको बहुत सरे missions मिलते हैं और इस गेम को डबलब किया गया रॉक स्टार के थूरू और अपको गेम बनाता है तो यार वो तभाई गेम रहे बुली के सीरीज गेम का वह आपको बताने क जरुवती बहुत ही अच्छा है और इसका जो रिलीस डेट है वह 17 October 2006 है और अल्मुस्ट यह सभी प्लाटफॉर्म के लिए in fact android के लिए भी आप खेल सकते हो बट अभी हम PC के बारें बात करने है और इसका में system requirement थोड़ा बोल देना चाहतो तो दोस्तों RAM minimum 1GB होना चाहिए आपको मेरे website में मिल जाएगा आप महां से राउलोट कर सकते हैं तो बस दोस्तों यही कुछ 10 गेम थे आपके low in PC के लिए प्लीज दोस्तों कमेंट सेक्षिन हो बता रहा कि आपको कौन सा गेम लगा और मैं फिर बता दरहा हूं सभी गेम के लिंग आपको मेरे website में मिल जा थे तब तक लिए मैं मिलता हूँ एक और वीडियो में तो अपना ख्याल रगना और अपने परिवार का ख्याल रगना तब तक लिए जय हिन जय भर